हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी। मैं सुनील आपका स्वागत करता हूं अपनी मैथ की क्लास में, जहां हम मैथ में नंबर सिस्टम पढ़ रहे हैं और इसी प्रोसेस को हम थोड़ा आगे लेके चलते हैं। आज हम पढ़ेंगे इसी नंबर सिस्टम में रिमाइंडर बेस्ड क्वेश्चन। तो रिमाइंडर बेस्ड क्वेश्चन क्या क्या है? क्वेश्चन होते हैं जिसमें रिमाइंडर से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है कि कितना रिमाइंडर बचा कितना नहीं हुआ, उस तरह के क्वेश्चन करेंगे। तो उससे पहले हम जानेंगे कि रिमाइंडर के लिए हमें क्या क्या चीज़ें जाननी ज़रूरी हैं। क्या क्या चीज़ें जाननी ज़रूरी है? सबसे पहले हमें पता होना चाहिए डिवाइजर क्या होता है। डिवाइजर, इसको हम हिंदी में बोलते हैं भाजक। ये क्या है? डिविडेंड क्या है यानी भाज्य क्या है, कोशेंट यानी भागफल क्या है और किस तरह इसका यूज होगा, और रिमाइंडर यानी शेषफल। ये सिंपल हम शेष बोल सकते हैं, है ना। ये सभी क्या क्या चीज़ें हैं ये सब जानेंगे तभी हम रिमाइंडर बेस्ड क्वेश्चन को करेंगे। तो भाग तो हम सबने किए हैं, बचपन से करे हैं, पहले भी सीखे हैं। तो इसी भाग की प्रक्रिया में जो चीज़ें प्राप्त होती हैं वही हमारे भाजक, भाज्य, भागफल और शेष कहलाते हैं। समझते हैं इनको। तो हमने जो भाग सीखा है वो कैसे सीखा है, कुछ इस तरह से करना सीखा है, ऐसे करके, है ना। यहाँ पर जो लिखा जाता है ये कहलाता है भाजक, डिवाइजर। इससे भाग दी जाती है, जिस नंबर से भाग दी जाती है वो डिवाइजर या भाजक कहलाता है। और जिस संख्या में भाग दी जाती है वो डिविडेंड यानी भाज्य कहलाता है। वह संख्या जिसमें भाग दी जाती है तो वह संख्या भाज्य है और भाग दी जाती है तो ये भाज्य कहलाता है, डिविडेंड। इससे नेक्स्ट जो भी हमें प्राप्त होता है जिसे हम भागफल कहते हैं वो यहाँ प्राप्त होता है भागफल, हाँ जी, क्वोशेंट यानी भागफल। और लास्ट में कई बार पूरा पूरा कट जाता है और कई बार नहीं कटता है। पूरा कट जाता है तो जीरो और नहीं कटता है तो कुछ और। यहाँ पर क्या बचते हैं, शेष। तो क्वेश्चन में हमको जैसे क्वेश्चन बताए हमें समझ में आ जाना चाहिए कि भाजक वो चीज होती है जिससे भाग दी जाती है, जिसमें भाग दिया जाता है वह भाज्य होती है, उसी संख्या की वो बात कर रहा होता है। भागफल प्राप्त होता है हमें और शेष प्राप्त होता है।
तो इन चीज़ों का कैसे यूज करना है, किस तरह से क्वेश्चन आएगा। क्वेश्चन में अधिकतर कई बार संख्या पूछी होती है या दोबारा से शेष पूछा होता है। क्या क्या पूछे होते हैं, या तो संख्या जो क्या है डिविडेंड, या फिर शेष। अधिकतर शेष पूछा होगा। तो किस तरह से करने हैं, अगर हमें कभी भी वह संख्या निकालनी है तो संख्या निकालने के लिए क्या करते हैं, तो एक फॉर्मूला है बड़ा सिंपल सा है जो हमें याद रख लेना है, वो है डिविडेंड यानी कि भाज्य, यानी कि वह संख्या जिसकी वह बात कर रहा है, ये किसके बराबर होती है, तो भाज्य जो होता है वो होता है हमारा भाजक गुणा भागफल, भाजक गुणा भागफल और प्लस शेष रिमाइंडर। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। इस तरह के सारे क्वेश्चन बहुत आसान है, लेकिन क्वेश्चन तो इससे ही होंगे। तो भाज्य बराबर भाजक गुणा भागफल प्लस शेष, इस तरह से संख्या निकलेगी और फिर आगे हम क्वेश्चन करेंगे। तो कई बार संख्या पूछेगा और कई बार केवल शेष पूछेगा। अगर शेष पूछेगा तो फिर से भाग लगा के हम इन क्वेश्चनों को करेंगे। तो इस फॉर्मूले को आप नोट डाउन कर लेंगे और याद भी कर लेंगे साथ के साथ। तो इसी के साथ आते हैं कुछ क्वेश्चनों पर और देखते हैं क्या क्वेश्चन हैं। जैसे एक क्वेश्चन हमने लिया, if a number is divided by eighteen the remainder obtained is five, what will be the remainder if square of that number is divided by six। यदि किसी संख्या को अठारह से भाग किया जाए तो पाँच शेष बचता है। अब यदि उस संख्या के स्क्वायर को छह से भाग किया जाए तो क्या शेष बचेगा? ये क्वेश्चन है हमारा। आप क्वेश्चन को सॉल्व करके बताएंगे क्या आंसर आने वाला है। तो अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आया होगा कि यहाँ पर भागफल तो है ही नहीं, क्वोशेंट तो है ही नहीं, भागफल तो है ही नहीं, तो कैसे करेंगे? क्योंकि अभी तो क्या बताया, अभी तो बताया कि भाज्य बराबर भाजक गुणा भागफल और प्लस शेष, ये बताया। अब भाजक तो दिया है, भाज्य यानी वह संख्या, वह संख्या कैसे निकलेगी? भाजक कितना दिया है? अठारह गुणा भागफल क्या दिया है? कुछ नहीं दिया, और शेष कितना दिया है? पांच। तो संख्या निकल जाएगी। अच्छा ठीक है दोस्तों, लेकिन अब भागफल नहीं दिया तो क्या करना है? तो एक बात हमको रट लेनी है, याद कर लेनी है, किसी भी क्वेश्चन में हो, जब भी भागफल नहीं दिया है, यदि भागफल नहीं दिया है, कोसेट नहीं दिया है, तो हम उसको जीरो मानेंगे। क्या मानेंगे बच्चों? जीरो। याद रख लेना है, जब भी ना दिया हो तब जीरो मानना है। वन टू थ्री कुछ नहीं, सिर्फ जीरो मानना है। तो अब जब जीरो मानेंगे तो वह संख्या कितनी आ जाएगी? अठारह में जीरो करेंगे तो जीरो की गुणा हो जाएगी, जीरो जीरो रहेगा, प्लस पांच कितना हो गया? ये पांच ही हो गया। तो ये हो गई संख्या। अब किस में भाग करना है? इसके स्क्वायर में। तो पांच का स्क्वायर क्या है? पांच का स्क्वायर आपको बड़े अच्छे से पता है, पच्चीस होता है। अब इस पच्चीस में ही भाग करना है। किसका भाग करना है जी? छह से भाग करना है। बड़ा आसान है ये तो, आप ऐसे ही कर लेंगे। और एक क्या बच गया? शेष। और यही उसने हमसे पूछा था कि रिमाइंडर क्या होगा, तो यही हमारा क्या हो गया? आंसर हो गया। तो यहाँ समझने के लिए सिर्फ इतना है, एक तो फॉर्मूला याद होना चाहिए, दूसरा यदि हमें भागफल नहीं दिया तो हमको भागफल क्या रखना है? जीरो रखना है, और जीरो रख के कर देना है, यानी डायरेक्ट शेष ही हमारी संख्या आ जाएगी। फिर जैसा भी वो कहे स्क्वायर क्यूब वो कर कर, या उसी संख्या में कहेगा तो उसी में भाग दे देंगे, स्क्वायर कहेगा तो स्क्वायर करके भाग दे देंगे, डबल करने के लिए कहेगा तो डबल करके भाग करेंगे, और फिर सॉल्व करना है। तो अच्छे से समझ में आया होगा। आप इन तरीकों को यूज करेंगे, आप कोई भी तैयारी कर रहे हो, मैथ्स जहां भी आएगा वहां सब ये चीजें काम आएंगी। बिल्कुल बेसिक है और ये जाननी बहुत बेहद जरूरी है। खैर और देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन है। एक और क्वेश्चन ले रहे हैं हम। When a number is divided by twenty-four, we get quotient thirty-six and remainder seventeen. If the same number is divided by seven, what will be the remainder? यदि किसी संख्या को चौबीस से भाग किया जाता है तो छत्तीस भागफल और सत्रह शेष बचते हैं। इसी संख्या को सात से भाग किया जाएगा तो शेष क्या बचेंगे? बचेगा। तो आप संख्या निकालेंगे, देखते हैं किस तरह से करते हैं। कीजिए फटाफट।
कैसे निकलेगी संख्या? तो संख्या कैसे निकलेगी? संख्या बड़ा आसान है, भाजक गुणा भागफल। अच्छा, मैं बार बार लिख रहा हूँ इसको, क्यों लिख रहा हूँ? जिससे आपको रट जाए चीजें। भाजक गुणा भागफल प्लस शेष, तो आप करके संख्या निकाल सकते हैं। Twenty four into thirty six plus seven, बताइए करके कितना होगा? हाँ, फटाफट करेंगे। तो पहले आप इसकी गुणा करेंगे और फिर सात से भाग करेंगे तो आपकी संख्या आ जाएगी। फिर उस संख्या को किससे करेंगे? सेवन से डिवाइड करेंगे। तो शेष है सेवनटीन, उस संख्या को आप फिर सात से डिवाइड करेंगे। तो कर लीजिए फटाफट। ये आपका कितना आया है? ट्वेंटी फोर सिक्स जा वन हंड्रेड फोर्टी फोर और ये सेवेंटी टू और फोर्टी फोर कितने हो गए? एट्टी सिक्स प्लस सत्रह और एक इक्यासी, एट एट वन। अच्छा, यही आया है। अब देखते हैं, अब उसने कहा है इस संख्या को सात से भाग करना है, तो कर लेंगे इसको सात से भाग, बेहद आसान है। सात, हाँ जी, वन टाइम जाएगा सेवन वन, फिर एट, अब ये टू टाइम्स जाएगा, कितना होगा फोर्टीन, बचा फोर। अब कितनी बार जाएगा? पांच बार जाएगा, थर्टी फाइव। सिक्स क्या आ गए हमारे रिमाइंडर। तो यही होगा हमारा आंसर। छह शेष बचेंगे, यही आंसर हो जाएगा। तो क्या ऐसे ही करेंगे हम क्वेश्चन में या कुछ और तरीके यूज कर सकते हैं? बताइए सोचकर। ठीक है, ये तो फॉर्मूला था, अब लेकिन हम कैसे करेंगे आइए देखते हैं इसको एक बार। अब हमें हमने संख्या निकाली थी twenty four into thirty six plus seventeen. क्या हमसे संख्या निकालने के लिए कहा है उसने? नहीं कहा, उसने केवल रिमाइंडर के लिए कहा है। तो ये निकल गई संख्या, हम इसमें भाग करेंगे किससे? सेवन से।
अब ऐसे में हम भाग कैसे कर सकते हैं? सेवन से पहले इसमें भाग कीजिए, लेकिन लिखना क्या है? रिमाइंडर। क्यों? क्योंकि रिमाइंडर ही तो पूछ रहा है वो हमसे, तो रिमाइंडर लिखना है। सात इक्कीस, तीन बचे शेष, प्लस सात पन्ना पैंतीस, एक बचा, प्लस सात दूनी चौदह, तीन बचे, तो क्या बचा ऊपर? ये इंटू है, इंटू थ्री वन जा थ्री प्लस थ्री कितना हो गया? थ्री वन जा थ्री प्लस थ्री टोटल हो गया सिक्स अपॉन सेवन। सेवन से डिवाइड करना है, तो सेवन से डिवाइड करके हमारा क्या होगा? अब आप इसे देख लेंगे अच्छे से, आता ही है, यही पता लग गया है, बार बार लिखने की कोई जरूरत नहीं है। तो सेवन एक बार भी नहीं जाएगा, जीरो टाइम्स जाएगा, और तो सिक्स ही क्या हो जाएंगे हमारे, रिमाइंडर हो जाएगा, शेष हो जाएगा, सिक्स ही हमारा शेष बच जाएगा और यही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये बात समझ में आई। यानी जब भी हमसे रिमाइंडर पूछा हो तो जरूरी नहीं कि हम पूरी कैलकुलेशन करें, हम केवल और केवल रिमाइंडर पर फोकस करेंगे। एक बार फिर से देख लीजिए, मैंने जिस तरह से संख्या निकलती संख्या निकाल दी, मतलब गुणा के रूप में लिख दी है। अब सात से इसको काटा और केवल और केवल शेष लिखे, सात इक्कीस, अब सात इक्कीस गया, वो तीन नहीं लिखा है, सात इक्कीस तीन बचे, वो तीन लिखे हैं। जैसे यहाँ सात मुन्ना पैंतीस कितना बचा, एक, ये लिख लिया। दोनों में मल्टीप्लाई थी यानी गुणा थी, गुणा कर दी, तीन एकम तीन, और प्लस यहाँ से भी क्या है, सात दूनी चौदह, तीन बचे तो तीन लिखे, तीन और तीन कितने हो गए, छः। अब छः में सात का भाग होगा तो छः ही शेष बचेंगे। तो इस तरह की ट्रिक आप अपनाओगे जिससे कि आपको ना तो बड़ी कैलकुलेशन करनी पड़े और फटाक से क्वेश्चन हो जाए। तो ये चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। आप इसको लाइक और शेयर करते हुए चलिए और अपने कमेंट्स में बताइए चीज़ें अच्छी लग रही हैं या किस तरह से आपको ये चीज़ें पसंद आ रही हैं, और अपनी तैयारी जारी रखिए। आप हमारे ऐप के द्वारा भी अपनी तैयारी को और बूस्ट कर सकते हैं। Next question, if we divide a number by fifty one we obtain a quotient fifty four and remainder thirty five. What will be the remainder if the square of that number is divided by eight? अब देखेंगे तो यदि किसी संख्या को इक्यावन से भाग किया जाता है तो चौवन भागफल और पैंतीस शेष आता है। अब क्या शेष बचेगा यदि इस संख्या के वर्ग को आठ से भाग किया जाए?
फिर से समझेंगे। अब पहले तरीके से हम नहीं कर सकते हैं कि पहले हम संख्या निकालें, हम उसी तरीके से करेंगे जो ट्रिकी तरीका मैंने बताया है। क्यों? क्योंकि यदि हम यहाँ से हम संख्या निकालने लग गए तो क्या होगा बच्चों, fifty one into fifty four plus thirty five ऐसा करेंगे तो ये नंबर निकलेगा, और फिर उस नंबर का क्या करना है, स्क्वायर भी करना है, इस नंबर का फिर स्क्वायर भी करना है जी। ठीक है जी, इस नंबर का स्क्वायर भी करेंगे। अभी कोई आसान काम तो है नहीं, fifty one into fifty four plus thirty five और फिर स्क्वायर करें तो ये तो मतलब यही एक क्वेश्चन करना है, दस नंबर इसी से मिलेंगे हमको, ऐसा तो है नहीं, मिलना तो एक ही मार्क्स है, तो अपने तरीके से करेंगे इसको। और तो अभी हम इसको केवल लिख लेंगे, सॉल्व नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ लिख लेंगे, सॉल्व नहीं करेंगे। और किससे डिवाइड करने के लिए कहा है, लास्ट में एट से, इससे डिवाइड करेंगे। अब ध्यान से पढ़िए, क्या हमसे कहीं नंबर पूछा है कि नंबर क्या है? नहीं, हमसे केवल रिमाइंडर पूछा है कि रिमाइंडर क्या है, तो हम केवल रिमाइंडर पर ध्यान करेंगे, नंबर निकालने की कोशिश नहीं करेंगे। जैसे अब इसको हम डिवाइड करते हैं तो एट सिक्स या फोर्टी एट, आठ छह अड़तालीस, तो कितना हो गया, तीन बचा। ये भी आठ छह अड़तालीस कितना बचा, छह बचा। आठ चौक बत्तीस कितना बचा, तीन। ध्यान रखना है साइन वो ही यूज करेंगे जो यहाँ पर है, यहाँ पे गुणा है तो गुणा, और यहाँ पर प्लस है तो प्लस। अब कितना होगा ये स्क्वायर अभी हमने नहीं किया है, तो तीन छह अठारह और तीन इक्कीस, इक्कीस का स्क्वायर और बटे आठ। अब इक्कीस का स्क्वायर पता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन मुझे तो नहीं पता है, तो अभी और भी सरल कर सकते हैं। यानी हम आठ से डिवाइड कर रहे हैं, आठ से बड़ा नंबर जब भी आएगा हम उसे वापस डिवाइड करके और केवल और केवल रिमाइंडर लिख सकते हैं। तो आठ दूनी सोलह कितना हुआ, पांच बचे, पांच लिख लें। अब पांच का स्क्वायर तो हमको अच्छे से पता है ना, पांच का स्क्वायर होता है पच्चीस बटे आठ, तो रिमाइंडर क्या बचा, एक, आठ तिया चौबीस, और एक क्या बच गया हमारा, शेष बच गया। यही आंसर हो गया। तो चीजें आपको अच्छे से समझ में आई। हमने जैसा लिखना, जैसा उसने कहा ऐसा लिखा, लेकिन सॉल्व नहीं किया। Fifty one, fifty four, thirty five जैसे बताया है ऐसे लिखा, सॉल्व नहीं किया। हमने वो चीजें काट ली और केवल रिमाइंडर लिखा। क्यों? क्योंकि हम रिमाइंडर फाइंड कर रहे हैं। स्क्वायर करने के लिए कहा है इसलिए स्क्वायर बाद में किया, लेकिन स्क्वायर करने से पहले भी नंबर संख्या बड़ी आ गई तो फिर से काट कर छोटी कर ली और फिर स्क्वायर किया और फिर सॉल्व किया, यही हो गया। इस तरह से हम इनको आसानी से कर सकते हैं। और देखते हैं कुछ और क्वेश्चन और अपने कॉन्सेप्ट को मजबूत करते हैं। Find the least number that is successive divide by eight six nine and obtain remainder four two five. Successive divide क्या होता है? हमें वह छोटी संख्या ज्ञात करनी है जिसमें आठ छः नौ से भाग करने पर चार दो पाँच शेष बचते हैं। तो सक्सेसिव डिवाइड क्या होता है ये हमें यहाँ पर समझ लेना है अच्छे से। देखिए जी, सक्सेसिव डिवाइड क्या होता है। सपोज मैंने कोई नंबर लिया वन थ्री फाइव और इसको मुझे सक्सेस डिवाइड करना है फोर थ्री और फाइव से। तो ये डिवाइड कुछ ऐसे होगा वन थर्टी फाइव। सबसे पहले किससे डिवाइड करेंगे हम? फोर से। फोर से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये थ्री और फिर से थ्री, ये ट्वेल्व हो गया, वन बचा फाइव, ये ट्वेल्व और फिर थ्री ही क्या हो गया, रिमाइंडर बचे। अब जो भी यहाँ पर हमारा भागफल प्राप्त हुआ है इस भाग में फिर से थ्री की गुणा होगी, यानी दूसरे रिमाइंडर की हम इसमें गुणा करेंगे, दूसरे रिमाइंडर की गुणा कीजिए, थ्री के थ्री से डिवाइड करेंगे, दूसरे रिमाइंडर सॉरी दूसरे भागफल भाजक से, दूसरे भाजक से भाग करेंगे, ये ग्यारह बार जाएगा और थर्टी थ्री, यहाँ कितना बचा जीरो। अब इस ग्यारह को क्या करेंगे, भाग करेंगे पाँच से, ये दो बार जाएगा दस और एक शेष बचेगा। तो मेरे ये भाजक थे और शेष क्या बचे, तीन जीरो और एक, ये ही शेष बचे। तो ये होता है सक्सेसिव डिवाइड, लगातार भाग, क्रम से क्रमागत भाग, ठीक है, कंटिन्यूअस डिवाइड। कोई भी वर्ड आपको मिल सकता है इन सभी में से, जो भी हमें समझ में आ जाए उस तरह से हम इसको कर लेंगे। अब आते हैं वापस क्वेश्चन पर। तो वह संख्या चाहिए जिसमें एट सिक्स नाइन से डिवाइड करने पर फोर टू फाइव प्राप्त हो। तो कहीं डिविडेंड ये भागफल दिया है हमें, भागफल तो नहीं दिया, और मैंने सबसे पहले बताया था भागफल ना दिया हो तो भागफल क्या मानते हैं, जीरो मानते हैं। बस इसी से करेंगे। अब इसको करने का मैं आपको डायरेक्ट तरीका बता रहा हूँ जिससे आप जल्दी कर पाओगे। आप एक तरफ लिख लोगे फटाफट भाजक यानी डिवाइजर एट सिक्स और नाइन, दूसरी तरफ लिख लेंगे शेष जो है हमारे फोर टू एंड फाइव। अब भागफल हमें नहीं दिया है तो ये हमारे भाजक थे और ये शेष। अब यदि हमें शेष नहीं दिया है, क्योंकि हम भाग शेष दिए हैं, भागफल नहीं दिया है, तो भागफल और डिविडेंड ये दोनों यहाँ रहेंगे। हम सबसे अंतिम में भागफल मान लेंगे जीरो। अब जब भाग जीरो है तो भाजक गुणा भागफल नौ गुणा जीरो जीरो और प्लस पाँच, तो कितना हो गया पाँच। यानी कि यहाँ का इस वाले का डिविडेंड पाँच हुआ, भाज्य पाँच हुआ। अब अगला करेंगे तो फिर इसमें गुणा करेंगे, छः गुणा पाँच, छः पंचे तीस और दो बत्तीस, ये बत्तीस आ गया। अब इसकी गुणा इसमें करेंगे और फिर इसमें चार जोड़ देंगे, ये गुणा करेंगे, ये प्लस करेंगे, ठीक है, हाँ जी। तो इसमें आठ की गुणा कीजिए, बत्तीस अट्ठे कितने होते हैं, और फिर उसमें चार जोड़ दीजिए, तो आठ दूनी सोलह और आठ तीन चौबीस और एक पच्चीस, तो दो सौ छप्पन हो गए। दो सौ छप्पन में चार जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, दो सौ साठ। यही आंसर हो गया। तो बच्चे आप अच्छे से समझ गए होंगे इसे। हमें भाजक लेना है और शेष लेना है, फटाफट लिखना है। यहाँ पे कुछ संख्याएं होंगी, जैसे हमारे भाजक है और यहाँ शेष है। एक सबसे अंतिम भाजक जो है उसे हम जीरो मान लेंगे, इन दोनों की गुणा करेंगे और इसको प्लस कर देंगे और यहाँ लिख देंगे। ऐसे ही फिर इन दोनों की गुणा करेंगे और यहाँ लिख देंगे, इन दोनों की गुणा करेंगे, इसे प्लस करेंगे और यहाँ लिख देंगे, और यही आंसर प्राप्त हो जाएगा। तो ये चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आई। और देखते हैं कुछ क्वेश्चन, ये भी समझा था हमने। A number is successively divided by nine, seven, eight and the remainder obtained are seven, four, three respectively. What will be the remainder if the order of divisor is eight, seven, nine? किसी संख्या में एक नंबर में नौ, सात और आठ से भाग करने पर रिमाइंडर सात, चार और तीन प्राप्त होते हैं। तो क्या रिमाइंडर प्राप्त होगा यदि डिवाइजर पलट दिए जाएं, यानी एट सेवन नाइन कर दिए जाएं। तो पहले नंबर निकालना पड़ेगा, और नंबर कैसे निकलता है, वही फॉर्मूला, भाजक गुणा भागफल प्लस शेष। लेकिन लिखने का तरीका जैसा अभी बताया था वही होना चाहिए।
नाइन सेवन एट, ये भाजक है और शेष है हमारे सेवन फोर थ्री। सबसे अंत में भागफल दिया है तो ठीक, नहीं दिया तो जीरो मानेंगे। ये दोनों गुणा, ये प्लस, यहाँ इसका आंसर, और इसी तरह से ये प्रोसेस रहेगा। तो करें, संख्या निकालें फटाफट, सभी अपनी संख्या निकाल के नोट करें, देखते हैं। तो eight zero zero plus three three हो गया, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और ये ट्वेंटी फाइव हो गया, सात इक्कीस और चार पच्चीस, और नौ गुणा पच्चीस तो फिफ्टी नाइन, नहीं twenty five into nine two two five, दो सौ पच्चीस और सात कितना हुआ, नौ में पच्चीस की गुणा करेंगे तो पच्चीस नंबर दो सौ पच्चीस और सात तो दो सौ बत्तीस, ये आ गया जी नंबर, है ना। तो बच्चों इस तरह से तो आपने नंबर निकाल लिया, लेकिन क्या नंबर पूछा है उसने? नहीं, नंबर नहीं पूछा उसने, कहा एट सेवन और नाइन से भाग करने पर क्या रिमाइंडर होंगे। तो दो सौ बत्तीस आपका नंबर आ गया और आपके रिमाइंडर आपको डिवाइड करना है एट सेवन नाइन से, वो भी कैसा, सक्सेसिवली। तो टू थ्री टू इसको पहले डिवाइड करेंगे एट से, क्योंकि एट पहले लिखा है, एट से डिवाइड करेंगे कितने बार जाएगा, two times sixteen seven two, अब ये कितनी बार जाएगा, नाइन टाइम्स, आठ नौ बहत्तर, तो क्या बचा, जीरो बचा। अब इसमें जो भी बचा है इसमें दूसरे नंबर की, दूसरा नंबर क्या है, सात, इससे भाग करेंगे, सात से भाग कीजिए, सात चौक अट्ठाईस, ये एक, यहाँ पे कितना शेष बचा, एक। अब हमारा भागफल कितना आ गया, चार। अब इस चार में भाग करेंगे किससे, नौ से, कितनी बार जाएगा, जीरो बार, और ये चार ही क्या हो जाएंगे, शेष। तो हमारा रिमेन आंसर क्या है, जीरो वन और फोर, ये आए हमारे शेष। खैर ये चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होंगी आपको, इनको आप फिर से करके देख लेंगे। जब हम संख्या निकालेंगे तो किस तरह से निकालेंगे और वापस रिमाइंडर निकालेंगे तो तो सिंपल भाग वाली प्रक्रिया है। तो ये चीज़ें आपको अच्छी आ रही हैं, समझ में आ रही हैं, पसंद आ रही हैं, तो आप इनको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स कीजिए।
और इससे नेक्स्ट हम करेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए thank you. आप अपना प्यार बनाए रखिए और हम ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो लाते रहेंगे। Thank you बच्चों, अगली क्लास में मिलते हैं।